हेलो गाईज प्रतिक हेर तो आज हम बहुत सारी बोडी बेल्डिंग इंडेश्ट्री की न्यूस के बारे में बात करेंगे तो आज की पहले अपडेट है सेडरिक मैकमेलन की तरफ से लीजियन स्पोर्ट्स फिस्ट उन्होंने कंफर्म किया है कि सेडरिक इस शो में खेल रहे है ये शो होने वाला है 24 अक्टूबर को यानि लगबग एक मैना बचा है हमें पता है सेडरिक ने इंजूरी के वज़े से आर्नॉल्ड और ओलम्पिया से बैक आफ कर लिया था सेडरिक एक बहुत बड़िया जेनेटिक्स वाले क्लासिक लूक वाले अथलीट है अगर वो पिक करते है तो डेफिनेटली टॉप फायू तो पहुच सकते है बट अभी तक ऐसा नहीं हुआ है तो देखते हैं इस शो में कितने अच्छी प्लेसिंग लाप आते है सेडरिक, सर्जियो, मैक्स चाल्स और स्टैनिमल के अथलीट आने वाले है सर्जियो ने तिन-चार दिनों पहले अर्नल गासिक में कमपिट किया था बट वो टॉप थ्री में आने में फेल रहे है इसलिए किसी ने भी उनकी फिजिक की बात नहीं करी बट अगर आप उनके अपडेट्स को धहां से देखोगे तो आपने ओल टाइम बेस पर थे लास्ट येर उन्होंने लाइनप में रैमी, डेक्स्टर, विलियम होने के बावजुद भी टॉप फावियो में जगा बना ली थी पिछले साल ही और उन्हें अपने पोटेंशिल को शो किया था बट इस बार पूरी तरसे ओवरलुक हो गए, उनके फिजिक की बात करे तो कंडिशनिंग अच्छी थी पिछले साल के मुकाबले साइज अड़ किया था, बैक में इंप्रॉमेंट्स थे बट प्रॉब्लेम थी फेलती हुई वेस्ट, वो वेस्ट को मैनेज नहीं कर पाए, वेस्ट अलमोस्ट लैट्स के बाराबर लग रही थी एक महिने के बाद देखते है, क्या वो इस शो को जल्दी जीत कर ओलम्पिया 2022 को कौलिफाइक कर सकते है या नहीं तिसरे अपडेट है नाथन डियाशा की दरफ से, नाथन अलेवाले दो अक्टूबर को अर्नौल क्लासिक यूके में खेल रहे है, इस शो का नाम कितनी पर चेंज करेंगे मुझे तो नहीं पता, पहले था ब्रिटिज ग्रैंट प्रिक्स, उसके बाद किया टू ब्रोज प करना, बट मुझे लगता है कि उन्हें जल्दी अमेरिका में आकर प्रेप स्टार्ट करना जाइए, क्यूंकि अभी पैंडमिक का टाइम चल रहा है, कभी भी फ्लाइट्स ट्रावलिंग बंद हो सकता है, हो पैसा ना हो बट कुछ कह नहीं सकते, नाथन डिफिनेटली उस फिजिक अपडिट शेर करी है, स्टिव के पास पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, हाइट अची है, ठीक टा क्लासिक लूक है, बट वो उतमे अची फिजिक शो नहीं कर पाते, स्टिव की कंडिशनिंग हमेशा उनकी फिजिक को स्पोयल करती है, इस अपडिट की बाद क इस डिविजिन की फर्स प्ले जा सकती है, अफकोर्स क्रिस बमस्टेड, इसमें कोई बताने की जरुरत है, अब आपको क्रिस के बारे में ज्यादा बताने की जरुरत नहीं है, बट क्रिस को विनिंग फॉर्मिला पता है, उन्हें बस उसी को दोराना है, वो पिछले दो सा साल रफ डिजल से हार गए थे और थर्ड प्लेस हुए थे बट इस साल मुझे ऐसे लगता है यह सेकंड प्लेस उनको जा सकती है क्यूंकि ब्रियोन अल्रेडी टू टाइम चैंप है उन्हें पता है शो केसे जितना है अगर वो अपने ट्रेड मार्क ड्राय हार्ड फिजिक ल फॉर्थ प्लेस जा सकती है एलेक्स केमर नेरो को रफ डीजल और एलेक्स केमर नेरो इनकी पूजिचन को लेकर में थोड़ा हैप्ई नहीं था एलेक्स साइज में कम थे बट वो मुझे रफ से अच्छे और condition लगे उनके लेग्स में डिटिलिंग अच्छी थी यानि एले को साइज के लिए बहुत ज़्यदा क्रिटिसाइज किया हमें पता है उन्हें पोजिंग में बहुत दिक्कत आती थी बट उन्हें अर्नल क्लासिक में बेस्ट पोजर का आवर्ड मिला है सो इसलिए फिप प्लेस लोगन फ्रैकलिन ये थी मेरी प्रेडिक्शन आपके ओपिनि लिंक डिस्क्रिप्शन में है थैंक यू